यूपी में इसी महीने फिर होगी राजनीतिक दलों में घमासान। क्या बुआ के नुकसान की भरपाई करेंगे बबुआ? हाल ही में uttar pradesh के 10 राज्यसभा सीटों के लिए चुनाव हुए थे। इस चुनाव में कांटे की टक्कर देखने को मिली थी। इस चुनाव में एसपी प्रमुख akhilesh yadav 2 लोकसभा सीटों पर मिली जीत का रिटर्न गिफ्ट तो नहीं दे पाए थे, लेकिन उन्हें जल्द ही राज्यसभा चुनाव में बुआ को हुए नुकसान की भरपाई करने का एक और मौका मिलने जा रहा है। अखिलेश ने इसके लिए बाकायदा खास रणनीति भी बनाई है। दरअसल uttar pradesh के 13 विधान परिषद सीटों पर होने वाले चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। 5 मई को खाली होने वाली इन सीटों के लिए 26 अप्रैल को वोटिंग होगी। आंकड़ों पर गौर किया जाए तो बीजेपी के खाते में 10 सीटें जा रही है, जबकि 2 सीटों पर एसपी बीएसपी मजबूत नजर आ रहे हैं। ऐसे में अखिलेश की ओर से इन दोनों सीटों पर बीएसपी के उम्मीदवारों को भेजने की तैयारी की जा रही है। प्रदेश में विधान परिषद के जिन सदस्यों का कार्यकाल पूरा होने वाला है, उनमें पूर्व सीएम akhilesh yadav भी शामिल हैं। लेकिन कहा जा रहा है कि akhilesh yadav इस बार विधान परिषद का चुनाव नहीं लड़ेंगे। ये कदम 2019 के गठबंधन के मद्देनजर उठाया जा रहा है। खबर के मुताबिक mayawati ने पिछले दिनों कहा था कि एसपी राज्यसभा में बीएसपी को सपोर्ट करेगी और बीएसपी विधान परिषद में एसपी को सपोर्ट करेगी। मगर राज्यसभा चुनाव की हार के बाद ये समीकरण बदल चुका है। माना जा रहा है कि राज्यसभा चुनाव में बीएसपी को हुए नुकसान की भरपाई अखिलेश विधान परिषद की 2 सीटों को देकर कर सकते हैं। ये अखिलेश की ओर से mayawati को तोहफा होगा ताकि भविष्य में दोनों दलों की दोस्ती और मजबूत हो। हालांकि राजनीतिक जानकारों की माने तो राज्यसभा चुनाव की तरह इस चुनाव में भी सियासी उठापटक देखने को मिल सकता है। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि akhilesh yadav राज्यसभा चुनाव में mayawati को हुए नुकसान की भरपाई कर पाते हैं या नहीं। India news viral की रिपोर्ट।